तो बच्चों, आज सबका आपका उत्कर्ष कोचिंग क्लासेस में हार्दिक स्वागत है। तो बच्चों, मैं हूँ दिलीप पाटिल सर और आज हम पढ़ने जा रहे हैं संयुक्त हिंदी व्याकरण का कक्षा दसवीं का कहानी लेखन तथा गद्य आकलन पाठ। उपयोजित लेखन में कहानी लेखन या गद्य आक, गद्य आकलन का महत्वपूर्ण अंग है, जिसे आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो कहानी लेखन अपने परीक्षा में चार अंक का आती है। कहानी लेखन करते समय ध्यान में रखने लायक कुछ योग्य बातें इस प्रकार के हैं। नंबर एक, सबसे पहले कहानी की रूपरेखा को अच्छी तरह से समझ लिखी, समझ लीजिए। सबसे पहले कहानी की जो रूपरेखा है वो अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए। नंबर दो, कहानी के प्रत्येक संकेतों को क्रम में विस्तार दीजिए। कहानी का जो प्रत्येक घटना है उस घटना को क्रम में क्या करना चाहिए, विस्तार देना चाहिए। नंबर तीन, कहानी के स्थान पर पात्र आदि का नाम दीजिए। कहानी की जो स्थान है, पात्र है, उनको आदि का नाम देना चाहिए। नंबर चार, घटना का संक्षेप में वर्णन कीजिए। घटना का संक्षेप में क्या करना चाहिए, वर्णन करना चाहिए। नंबर पाँच, कहानी भूतकाल में लिखिए। जब हम कहानी लिखते हैं तो उस कहानी को क्या करना चाहिए, ना वर्तमान में ना भविष्य में तथा भूतकाल में कहानी लेखन करनी चाहिए। नंबर सिक्स, पूरी कहानी को तीन या चार परिच्छेद में बांटकर लिखिए। नंबर छः, पूरी कहानी को तीन या चार परिच्छेद में बांटकर लिखनी चाहिए। नंबर सात, विराम चिन्हों का उचित प्रयोग कीजिए। जैसे कि अपने भाषा में विराम चिन्ह है, फुल स्टॉप है, स्वल्प विराम है, उस विराम चिन्हों का उचित प्रयोग वाक्यों में करना चाहिए। नंबर आठ, कहानी की लिखावट स्वच्छ और सुंदर होनी चाहिए। कहानी की जो लिखावट है वो स्वच्छ और सुंदर होनी चाहिए। नंबर नौ, लिखने के बाद पूरी कहानी एक बार अवश्य पढ़नी चाहिए। जब हम कहानी लेखन करते हैं तो कहानी लेखन करने के बाद पूरी कहानी एक बार अवश्य पढ़नी चाहिए। नंबर दस, कहानी का शीर्षक और सीख अवश्य लिखना चाहिए। कहानी जब पढ़ने के बाद, कहानी जब लिखने के बाद उनको शीर्षक और उस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है वो अवश्य लिखनी चाहिए। ये जो निम्नलिखित दस बातें बताइए उनका ध्यान से पढ़ाई करिए और कहानी लेखन के चार अंक प्राप्त कीजिए। तो देखिए, प्रश्न इस टाइप के आते अपने परीक्षा में। निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर लगभग सिक्सटी से सेवेंटी शब्दों में रोचक कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए। उसे उचित शीर्षक दीजिए। दूसरा प्रश्न आता है कि कहानी लेखन का वो इस टाइप का होता है कि सुवचन के आधार पर सिक्सटी या सेवेंटी शब्दों में कहानी लेखन कीजिए। इस दोनों टाइप के प्रश्न हमारे कहानी लेखन करते समय परीक्षा में पूछे जाते हैं। और ये जो प्रश्न है कौन सा, कि निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर लगभग सिक्सटी या सेवेंटी शब्दों में रोचक कहानी लिखकर उसे उचित शीर्षक दीजिए। ऐसा जब प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है तो उन पर नीचे दिए गए वाले निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर अपने को कहानी लेखन करनी चाहिए। मुद्दे क्या है कि एक सुंदर वन, इंद्र का आगमन, वन का सौंदर्य देखना, सूखे पेड़ पर तोते को देखना, सवाल पूछना, तोते का जवाब, इंद्र का वरदान और फिर सीख। इस मुद्दों के आधार पर अपने को कहानी लेखन करनी चाहिए। अब ऊपर दिए गए वाले जो मुद्दे हैं उन पर कहानी लेखन करना कैसा करना चाहिए, अब देखिए। और कहानी लेखन करने के बाद वीडियो पॉज करके ये जो कहानी आपको बताई जा रही है वो क्या करिए, अपने नोटबुक यानी कॉपी पर लिख के लीजिए। देखिए, एक बहुत सुंदर वन था, उसमें फलों और फूलों से लदे हुए तरह तरह के वृक्ष थे। उन वृक्षों पर कई तरह के पक्षी रहते थे। एक दिन वन में इंद्र देवता आ गए। वन का सौंदर्य देखकर वे प्रसन्न हुए। घूमते घूमते उन्होंने एक सूखा हुआ पेड़ देखा। उस पर दुखी एक तोता बैठा था। इंद्र ने तोते तोते से ऐसे वृक्ष बैठ वृक्ष पर बैठने का कारण पूछा। तोते ने कहा कि एक समय यह वृक्ष फल फूलों से संपन्न था। इनमें बरसों तक मुझे आश्रय दिया, मुझे मीठे फल खिलाए और आंधी पानी में पानी में सुरक्षा दी। अब बुरे दिनों में इस वृक्ष का साथ मैं कैसे छोड़ दूं? अब इन इनमें से क्या सीख मिलती है कि मानव का आचरण कृतज्ञतापूर्ण कृतज्ञतापूर्ण होना चाहिए। और टाइटल क्या लिखते हैं हम? सच्चा मित्र अथवा कृतज्ञता।
ऐसा टाइटल लिखना चाहिए। तो ठीक है, इसके आगे का भाग है अपना गद्य आकलन या गद्य आकलन। ये कहानी लेखन नहीं आए तो गद्य आकलन लिखने की, लिखनी चाहिए। देखिए गद्य आकलन, गद्य आकलन और में प्रश्न पूछा जाता है और गद्य आकलन में एक अपठित गद्य उतारा दिया जाता है। उनमें से केवल चार प्रश्न अपने को तैयार करने हैं, जिनके उत्तर केवल एक वाक्य में देने हो। तो गद्य आकलन करते समय ध्यान में रखने लायक कुछ योग्य बातें या मुद्दे। तो देखिए नंबर एक, इसमें अपठित गद्य गद्य से कोई परिच्छेद दिया जाता है। इसमें जो अपठित गद्य है वो गद्य से कोई भी परिच्छेद दिया जाता है। दूसरा मुद्दा है, इस परिच्छेद को देखकर छात्रों को उस पर आधारित चार प्रश्न तैयार करने होते हैं। जो गद्य आकलन का जो उतारा दिया जाता है तो वह पढ़कर छात्रों को उस पर आधारित चार प्रश्न तैयार करने होते हैं, जिनके केवल उत्तर एक एक वाक्यों में हो। छात्रों को केवल प्रश्न ही लिखने हैं। छात्रों को केवल क्या करना चाहिए? प्रश्न ही लिखने हैं। उत्तर लिखने चाहिए क्या? नहीं, छात्रों को केवल सिर्फ प्रश्न ही लिखने चाहिए। और गद्य आकलन के लिए चार अंक दिए जाते हैं। प्रश्न किस टाइप का आता है? देखिए, निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर उनमें ऐसे चार प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर एक एक वाक्यों में हो। अभी हम एक गद्य आकलन उतारा आपको बताएंगे। वो वीडियो वीडियो समाप्त होने के बाद वीडियो पॉज कीजिए और वो उतारा अपने कॉपी में लिख लीजिए और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पर दिखाइए। तो देखिए उतारा कैसा आता है। तो निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर उन पर ऐसे चार प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर एक एक वाक्यों में हो। तो उतारा क्या है, देखिए सुनिए। भारत संगीत में देश के सभी भागों का संगीत का समावेश होता है। पंजाब का भांगड़ा, गुजरात का गरबा, ओडिसी का ओडिसी, आंध्र का कुचिपुड़ी तथा केरल का कथकली आदि नृत्य सारे देश में लोकप्रिय है। भारत में सभी प्रांत एक ही केंद्रीय सत्ता के अधीन है। सारे देश का एक संविधान, एक कानून, एक राष्ट्रध्वज तथा एक राष्ट्रगीत है।
भारतीय सेना में सभी प्रांतों के सैनिक हैं। क्रिकेट, फुटबॉल जैसे खेलों की राष्ट्रीय टीमों में अलग अलग प्रांतों के खिलाड़ी चुने जाते हैं। अब इस उतारे से निम्नलिखित चार प्रश्न तैयार किए जाते हैं। उनमें से नंबर एक, भारतीय संगीत की क्या विशेषता है? प्रश्न क्या है? भारतीय संगीत की क्या विशेषता है? नंबर दो, भारत में कौन कौन से नृत्य लोकप्रिय है? भारत में कौन कौन से नृत्य लोकप्रिय है? नंबर तीन, भारत की राष्ट्रीय एकता के चार प्रतीक कौन से हैं? भारत की राष्ट्रीय एकता के चार प्रतीक कौन से है? नंबर चार, भारत की राष्ट्रीय टीमों में खिलाड़ियों का चुनाव किस प्रकार का होता है? प्रश्न कैसा है? भारत की राष्ट्रीय टीमों में खिलाड़ियों का चुनाव किस प्रकार का होता है? इस टाइप के प्रश्न ऊपर दिए गए वाले उतारे पर किए हैं। अभी हम एक गद्य आकलन का उतारा आपको देंगे, जो वीडियो समाप्त होने के बाद वो वीडियो पॉज करके आपको लिखना है और उन पर आधारित केवल चार प्रश्न तैयार करके मुझे कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप में दिखाने है। देखिए उतारा। झांसी में अनेक रानियां हुई, किंतु वे केवल झांसी की राजा की रानियां थी, झांसी की नहीं। झांसी की तो केवल एक ही रानी थी, जिसे लक्ष्मीबाई के नाम से पढ़े लिखे लोग जानते हैं। वे भले ही उसे महारानी लक्ष्मीबाई के उदांत नाम से पुकारे, परंतु महारानी का सबसे उपयुक्त नाम झांसी की रानी ही है। इसी नाम से उसके शत्रु ने उसे जाना, इसी नाम से भारतवर्ष का बच्चा बच्चा जानता है और इसी नाम से भारत की भावी संतान भी उसे पहचानेगी। तो इस गद्य आकलन के उतार पर अपने कुछ चार प्रश्न तैयार करने हैं। वीडियो पॉज करके ये उतारा और वो प्रश्न लिख कर लेने हैं और मुझे अपने व्हाट्सएप पर या कमेंट बॉक्स में लिख कर दिखाइए। तो ठीक है बच्चों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो वीडियो सब्सक्राइब कीजिए, बेल का प्रेस आइकॉन दबाइए और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आपको मित्रों को ज़रूर शेयर कीजिए। तो ठीक है, यहाँ पर हम रुकते हैं। कहानी लेखन का ज़्यादा से ज़्यादा सराव कीजिए और गुण लीजिए। ठीक है, अगर कुछ आपके प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में भेजिए।